अगर आप लोग क्लास टेंथ या ट्वेल्थ में हो और डिप्रेस्ड हो अपने PREBOARDS के मार्क्स देख के, अपनी परफॉर्मेंस PREBOARDS में देख के जो कि आप लोगों के ऑफलाइन हुए थे, या आप लोगों को लगता है आप लोगों ने काफ़ी कुछ पढ़ा लेकिन आपका स्कोर नहीं आया है, या आप लोगों ने कुछ भी नहीं पढ़ा फिर तो आप लोग स्कोर एक्सपेक्ट कर भी नहीं सकते थे। तो ये वीडियो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के उन बच्चों के लिए है जो PREBOARDS के बाद कुछ डिसअपॉइंटेड है, डिप्रेस्ड हैं और उन्हें अब नहीं पता है कि आगे किस तरीके से स्कोर करें। तो आप लोगों को मैं इस वीडियो के अंदर पूरी प्रॉपर गाइडेंस दूंगा किस तरीके से, चाहे आप कोई से भी कैटेगरी के स्टूडेंट हो, जिसको जिसने सब पढ़ा था फिर स्कोर नहीं आया, जिसने कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक करे थे फिर भी स्कोर नहीं आया, जिसने कुछ नहीं पढ़ा था और उसका स्कोर नहीं आया। तो मैं इन तीनों टाइप के स्टूडेंट की बात करूंगा, चाहे आप क्लास टेंथ में हो चाहे आप क्लास ट्वेल्थ में हो, कि किस तरीके से अब आपको अपने बोर्ड्स की प्रिपरेशन करनी है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग PREBOARDS के बाद अपनी प्रिपरेशन को कैसे कर सकते हो। नाउ वी नो दैट आप लोगों के पास एक महीने से ज़्यादा है, अराउंड वन मंथ लगा के चलते हैं हम कि एक महीना आप लोगों के पास प्रिपरेशन करने के लिए। और PREBOARD में आप लोगों ने अपनी परफॉर्मेंस देख ली होगी क्योंकि डेढ़ साल हो गया, it's been around one and half year आप लोग ऑनलाइन एग्जाम दे रहे थे और एकदम से अब ऑफलाइन एग्जाम हो रहे हैं, तो आप लोगों को समझ नहीं आ रहा किस तरीके से अटैम्प्ट करना है, क्या करना है, प्लस एग्जाम हो रहे हैं एमसीक्यू और PREBOARD में स्कोर खराब आया आप लोगों का। तो मैं आप लोगों को कुछ पॉइंट्स बताता हूँ जो आपको समझने होंगे। पेन और पेपर ले लो, चाहे आपको नोट करने आप नोट कर सकते हो। पहली बात, PREBOARDS आप लोगों के हमेशा टफ सेट किए जाते हैं स्कूल की तरफ से। रीज़न बहुत सिंपल है, ताकि आप लोगों के मार्क्स थोड़े कम आए और आप लोग स्टडीज़ को थोड़ा सीरियस लो। जो आप लोगों के स्कूल का लेवल का, जो PREBOARD का लेवल सेट हुआ हुआ होता है, मोस्टली बोर्ड का लेवल जो बोर्ड का एग्जाम होगा उससे थोड़ा कम होगा। तो आप लोगों को डिप्रेस होने की ज़रूरत नहीं है। जो भी आप लोगों ने पढ़ाई करी है उस पर विश्वास रखो। आप लोगों ने जो ठीक किया है, जो भी परफॉर्मेंस आप लोगों की है, बस आप देखो अब आपके कौन से टॉपिक्स वीक हैं। अब मैं बात करता हूं आपके तीन टाइप के स्टूडेंट की। पहले आप लोगों को दिमाग में रखना होगा, डिप्रेस नहीं होना है। जो भी स्कोर आया एग्जाम PREBOARD का टफ रहता है, इस बात को दिमाग में बिठा लो, उसको बोर्ड से कंपेयर मत करो। पहली बात, वो एग्जाम अब हुआ है प्लस टफ हुआ है, बोर्ड एक महीने बाद है और वो लेवल बोर्ड का मोस्टली नहीं मिलता है, ठीक है। अब तीन टाइप के स्टूडेंट हैं आप लोगों के। फर्स्ट, जिन्होंने जिन्हें लगता था वो काफ़ी कुछ पढ़ के गए हैं लेकिन स्कोर नहीं आया। बच्चों आप लोगों को एक काम करना होगा, पहले तो आप चैप्टर वाइज एक एक जो भी आप लोगों ने अब तक पढ़ रखा है उसे रिवाइज करो। चैप्टर वाइज अपनी नोटबुक उठाओ, जो भी न्यूमेरिकल्स आपने करे एक बार सब गो थ्रू करो। उसके बाद आप लोगों को जो सबसे मेजर चीज़ करनी होगी, लिख लो चाहे इसे, लास्ट फाइव ईयर्स के क्वेश्चंस आप लोगों को बोर्ड में जो भी आए वो सारे पिक करने होंगे, चाहे आपका कोई सा भी सब्जेक्ट की आप प्रिपरेशन कर रहे हो। लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चंस। अब आपके दिमाग में आएगा कि एमसीक्यू पेपर हम लास्ट फाइव ईयर्स के क्वेश्चन क्यों करें, उसमें तो सब्जेक्टिव भी होंगे। बच्चों आपको कंसेप्ट पता लगेगा, आपको ये पता लगेगा कि कौन से टॉपिक्स में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, तो आप उस पर फोकस करोगे और देखोगे आपका वो टॉपिक कितना स्ट्रॉन्ग है या कितना वीक है। तो ये चीज़ याद रखनी होगी, लास्ट फाइव ईयर्स के आप लोगों को क्वेश्चन जरूर करने हैं, चाहे सब्जेक्टिव आए चाहे कुछ भी आए, आप लोगों को लास्ट फाइव ईयर्स के क्वेश्चन करने ही करने, लिख लो इस चीज़ को।
उसके बाद आप लोगों को कोई भी रेंडमली सैंपल पेपर उठा के उसके पांच सैंपल क्वेश्चन पेपर में उस पर्टिकुलर चैप्टर के क्वेश्चंस करने होंगे। सपोज करो आप physics पढ़ रहे हो, आप लोगों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एक यूनिट कवर कर ली, आप लास्ट पाँच साल के फाइव ईयर के इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के जितने भी क्वेश्चन आए सारे देखोगे, सारे चेक करोगे आपको कितना आता है। फिर कोई भी रैंडमली पांच सैंपल पेपर उठाओगे, उसमें इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के सारे क्वेश्चन करोगे। फिर अपनी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करो और देखो आप लोगों को कहाँ पे क्या कमी नजर आ रही है। ये उनके लिए था जिन्होंने अब तक पढ़ाई करी थी बट PREBOARDS में स्कोर नहीं किया है। अब बात करते हैं उन लोगों की जिन्होंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स किए थे बट स्कोर थोड़ा नहीं आ पाया। बच्चों आप लोगों को सबसे पहले एक काम करना होगा, जो आता है उसे पक्का करो। मैं बोल रहा हूँ आप नई चीज़ों के चक्कर में जाके जो ऑलरेडी पढ़ चुके हो वो भी चला जाएगा। आप लोगों ने अगर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ रखे हैं तो आप लोग पहले तो उसको रिवाइज करोगे, फिर सेम पैटर्न आप भी फॉलो करोगे। उन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में देखो लास्ट फाइव ईयर्स में से क्या क्या आए हुए हैं। आप लोगों को अगर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स नहीं पता है, मेरी चैनल पे वीडियो मिली हुई है, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा मैं, और इस वीडियो के आपको टॉप राइट पे भी दिख जाएगा कि आप लोगों की इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं। आप अपने सब्जेक्ट्स बता दो, मैंने केमिस्ट्री, physics एंड मैथ के तो ऑलरेडी डाल दिया। आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को सबसे पहले रिवाइज करोगे और कोई नए टॉपिक्स अभी नहीं उठाओगे। उन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे chapter wise last five years के क्वेश्चन करने हैं। Then again वही बात जो मैंने फर्स्ट कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए बोली थी, आपको फिर पांच रैंडमली सैंपल पेपर उठाने हैं और देखना है उन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से आप किस तरीके से बाकी क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट कर पा रहे हो। ये आपको हर एक यूनिट के लिए करते जाना है, करते जाना है और फिर बाद में आप लोगों को पूरे मॉक टेस्ट लगाने होंगे। ज़रूरी है बच्चों, एमसीक्यू की प्रैक्टिस करनी ज़रूरी होती है। ये प्रैक्टिस बच्चों को नहीं है तो प्रॉब्लम होती है। मैं एक वीडियो डालूंगा जिसमें एमसीक्यू का पेपर किस तरीके से अटेम्प्ट करना, बच्चों को अटेम्प्ट करने का वे ही नहीं पता है, वो भी बताऊंगा। उसके बाद आती है थर्ड कैटेगरी वाले स्टूडेंट जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा। ऐसे कैटेगरी वाले बहुत बच्चे हैं। बच्चों आप लोगों को सिंपल सी एक चीज़ बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का, physics, केमिस्ट्री, मैथ, इसके मैं डाल चुका हूँ। आपको जिस किसी सब्जेक्ट के चाहिए वो भी मिल जाएंगे। चाहे आप कोई सी क्लास के हो कमेंट कर देना, I will try कि मैं एक वीडियो आपके लिए भी बना दूँ। फिर आप लोगों को सिंपल क्या करना होगा, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अच्छे से करने होंगे। कहाँ से करें, यूट्यूब पे इतनी वीडियोज़ हैं, टॉपिक का नेम डालो, किसी का भी जो आपको ठीक लगती है वीडियो, जो भी आपको लगता है अच्छा करा रहा है उसकी वीडियो देखो, क्वेश्चंस करने स्टार्ट कर दो। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उठाओ एक पर्टिकुलर चैप्टर के, हाँ ये चैप्टर है इसमें पाँच छः इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, पाँच छः वीडियोस देखो उन उन टॉपिक्स की, सिर्फ आठ दस मिनट की, आठ दस मिनट से ज़्यादा की वीडियो नहीं होगी पर्टिकुलर टॉपिक पे, थोड़ी ज़्यादा भी होगी लेकिन आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही कर रहे हो, उनको अच्छे से करो। फिर पी वाई क्यूज़ करो, फिर सैम्पल पेपर के क्वेश्चन करो, डन। इससे ज़्यादा करने की ज़रूरत आप लोगों को नहीं पड़ेगी। अगर आपका एम यही है कि हमें पूरा स्कोर तो करना ही है, करना नहीं है लेकिन एक एवरेज स्कोर कर देंगे।
तो आई होप आप लोगों को तीनों कैटेगरी के स्टूडेंट्स को मेरी वीडियो समझ आ गई होगी कि आप लोगों को प्रिपेयर किस तरीके से करना है। तो याद रखना, PREBOARDS का जो हो गया हो गया, उसको लेके अब रोने से फ़ायदा नहीं होगा कुछ, देखो आगे करना कैसे है, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को वीडियो समझ आई होगी और अच्छी भी लगी होगी। तो इस वीडियो को आगे शेयर भी कर देना ताकि बाकी लोगों की भी हेल्प हो। और फर्दर आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, वैसे मेरे पास एक लिस्ट ऑफ पूरी टॉपिक्स हैं जिसके ऊपर मैं कॉन्टिन्यूसली अब वीडियोस लेके आऊँगा, जो कि आपके एग्जाम स्ट्रेस से रिलेटेड होंगी। नींद नहीं आ, आपको नींद ज़्यादा आ रही है, नींद ना आए तो क्या करना है, और बहुत सारी इस टाइप की साइकोलॉजी से रिलेटेड जो भी वीडियोस होंगी अब मैं आप लोगों के लिए वो लेके आने वाला हूँ। So all the best from my side, bye bye and take care.